क्योंकि कोई अगर आपको बोले कि हंड्रेड जो है थ्री फॉर्म्स ऑफ verbs आप लर्न कर लो तो आपको थोड़ा डिफिकल्ट लगेगा, लेकिन दस दस करके रोज करेंगे तो आपको लगेगा ही नहीं कि आपने इतना बड़ा काम कर लिया है। हाय गाइस, आज के quiz में आपको कल की तरह ही थ्री फॉर्म्स ऑफ verbs को फिल करना है। जैसे कि मैंने आपको कल वाले quiz में बता दिया था कि आगे आने वाले क्विजेस में जो मैंने tenses आपको देने हैं उनमें सेकेंड फॉर्म ऑफ वर्ब और थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब बहुत ज्यादा यूज होने वाली है, तो आपको आनी ही चाहिए। ऐसे आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे, दस दस करके आप रोज करेंगे तो आपकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी। क्योंकि कोई अगर आपको बोले कि हंड्रेड जो है थ्री फॉर्म्स ऑफ verbs आप लर्न कर लो तो आपको थोड़ा डिफिकल्ट लगेगा, लेकिन दस दस करके रोज करेंगे तो आपको लगेगा ही नहीं कि आपने इतना बड़ा काम कर लिया है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का quiz. आज के quiz में जो थ्री फॉर्म्स ऑफ verbs जिनकी आपको लिखनी है वो है, फर्स्ट है hope, beat, become, come, buy, bring, cut, eat, find and meet. ये दस जो हैं verbs हैं, इनकी आपको सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब भी लिखनी है और थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब भी लिखनी है। आप चाहे तो वीडियो को पॉज कर लीजिए और फिर ये सारी verbs जो हैं जितनी भी आपको आती हैं नोटबुक में लिख लीजिए और फिर मैं बताऊंगी आपको इनके आंसर्स। तो ये रहे इनके आंसर्स। फर्स्ट जो है वो है होप, होप, होप्ड, होप्ड, ठीक है, ये एक रेगुलर वर्ब है कि डी डी लग गया तो रेगुलर वर्ब है, ठीक है। नेक्स्ट है बीट। बीट में सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब भी बीट ही होती है, beat, beat, beaten, okay. Third, third जो है वो है become, become, became, become. Next come, came, come, buy, bought, bought, bring, brought, brought. बहुत सारे बच्चे जो है ना इस बात में गलती कर जाते हैं कि जैसे बाय में भी ब्रॉट लिख देते हैं, तो वो ध्यान रखना आपने कि बाय का होगा बॉट बॉट और ब्रिंग का होगा ब्रॉट ब्रॉट, मतलब आर आएगा ब्रिंग के बाद, ठीक है, ब्रिंग वाली वर्ब में। कट की वैसे ही होती है कट कट कट, जैसे मैंने आपको कल करवाई थी शट शट शट, है ना। Next eat, ate, eaten. Next है find, found, found. Last meet, met, met. मैंने आपको कल भी बताया था सिंग सॉन्ग मैनर में लर्न करेंगे, बहुत अच्छे से लर्न हो जाएंगी, जल्दी भी लर्न हो जाएंगी। हमारे टीचर ने हमें ऐसे बताया था, हमने किया, तो उसके बाद मुझे कभी भी थ्री फॉर्म्स ऑफ verbs में कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। जैसे जब भी आप फ्री हो तो घूमते फिरते अपनी नोटबुक जो है, मैं चाहूंगी कि सारी थ्री फॉर्म्स ऑफ verbs आप एक नोटबुक में लिख लें, ताकि हमेशा ही आपके पास ये रहें और जब भी आपको टाइम मिले, क्योंकि बार बार आप वीडियो खोलेंगे, करेंगे, ढूंढेंगे, उससे अच्छा है कि एक नोटबुक में आपके पास होंगे, ठीक है? तो जैसे hope hoped hoped, beat beat beaten, become became become, come came come, buy bought bought, bring brought brought, cut cut cut, eat ate eaten, find found found, meet met met. आप इस तरह से बोलेंगे ना सिंग सॉन्ग मैनर में तो आपको ऐसे याद होंगे कि आपको फिर पूरी जिंदगी कभी ये भूलेंगी भी नहीं। तो चलिए कल फिर से मिलूंगी साढ़े चार बजे एक नए quiz के साथ। Thanks for watching, please do like, share and subscribe.